हेलो फ्रेंड्स, मैं नीलम, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo matar paratha recipe. Friends, यह खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। मेरी रेसिपी से आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाकर खाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आलू मटर का पराठा बनाने के लिए यहाँ हमने लिया है एक बोल फ्रेश मटर के दाने। ये वज़न में लगभग दो सौ पचास ग्राम होंगे। साथ ही हम लेंगे तीन मीडियम साइज आलू। इन्हें हमने इस प्रकार से बड़ा बड़ा काट लिया है। अब हम लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, दस से बारह कलियां लहसुन की, चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च जितना तीखा आपको पसंद हो उसी के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो इंच अदरक का। इन सभी का हम पेस्ट बना लेंगे। इसके लिए इनको मिक्सर जार में डालकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब इसे साइड में रख देते हैं। तब तक हम मसाले देख लेते हैं। इसके लिए हमने लिया है एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग, बारीक कटा हरा धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और गेहूं का आटा पराठे बनाने के लिए। अब सबसे पहले हम पराठे की स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। इसके लिए गैस पर एक कुकर रखेंगे और गैस की फ्लेम हाई करेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाए तब हम इसमें हींग और जीरा डाल देंगे और इन्हें ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब जीरा हमारा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें मटर के दाने और आलू डालकर चला लेंगे। अब इसमें सभी मसाले, काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और हरा धनिया वाला पेस्ट जो हमने बनाकर रखा हुआ था डाल देंगे। साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिक्स कर देंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही ढक्कन लगाकर दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। गैस की फ्लेम फुल पर ही रखेंगे। दो तीन सीटी आने के बाद गैस ऑफ कर देंगे। जब तक हमारी स्टफिंग रेडी हो रही है तब तक हम पराठे के लिए आटा बना लेते हैं। इसके लिए आटे को नॉर्मल पानी से गूंदकर सॉफ्ट डो बना लेंगे। ध्यान रहे कि आटा बिल्कुल से सॉफ्ट हो। टाइट आटा गूंदने से बेलते समय स्टफिंग बाहर आ जाती है।
तो इस तरह से हमारा डो बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब हम अपने आलू मटर भी देख लेते हैं। तो आलू मटर हमारी पक गई है। इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। अगर आपको लग रहा है कि इसमें थोड़ा पानी है तो इसको खुला ही गैस पर रखकर पानी सुखा लें। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। इसे आप सिलबट्टे पर पीस सकते हैं या फिर पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर लें। तो देखिए हमने आलू मटर का पेस्ट बना लिया है। अब इसमें खूब सारी हरी धनिया डालकर मिक्स कर देंगे। तो अब हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। अब हम प्लेटफार्म पर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क कर आटे की छोटी छोटी लोइयां तोड़ लेंगे। अब इसके पेड़े बना लेंगे। अब इसमें हम सूखा आटा लगाकर अंगूठे और उंगली की सहायता से इस प्रकार से कटोरी जैसा आकार देंगे। अब इसमें आलू मटर की स्टफिंग भरकर इस प्रकार से बंद कर देंगे। ऐसे ही हमें सारे आटे में स्टफिंग भरकर रेडी कर लेनी है। जब तक हमारी स्टफिंग भरकर रेडी होती है तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगे तो कमेंट भी कर दीजिए और नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक का बटन भी है, लेकिन इसे आप ना ही दबाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब इसमें हम सूखा आटा लगाकर हल्के हाथों से बेल लेंगे, जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। ऐसे ही हमें सारे पराठे बेल कर रेडी कर लेने हैं। तो इस तरह से हमने सभी पराठे बेल कर रेडी कर लिए हैं। अब हम गैस पर एक तवा रखेंगे और गैस ऑन कर देंगे। अब इस पर पराठे डाल देंगे और घी या तेल जो भी आप लगाना चाहें लगाकर पलट पलट कर दोनों साइड गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम पर रखेंगे। इसी तरह से हमें सारे पराठे सेक लेने हैं। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तलने से ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। देखिए अब हमारा आलू मटर का paratha सर्व करने के लिए रेडी है। इसे आप टमाटर की चटनी, सॉस और चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। मेरी रेसिपी से इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। मुझे उम्मीद है यह आपको बहुत पसंद आएगा।
ऐसे ही टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए विद Neelam's Kitchen Fiesta.